साथियों, एक बहुत अहम विषय फिटनेस और स्वास्थ्य का भी है, हाइजीन का भी है। ये सब विषय आपस से जुड़े हुए हैं। बहुत बार मैं देखता हूं कि बच्चों का जीवन इतना शिथिल हो गया है कि पूरा पूरा दिन निकल जाता है, कोई शारीरिक एक्टिविटी नहीं होती है, या तो डिजिटली मोबाइल पे बैठा है या टीवी के सामने बैठा है। मैं कभी कभी स्कूलों में जाता था तो बच्चों को पूछता था, अच्छा भाई कितने बच्चे हैं जिनको दिन में चार बार पसीना होता है, बताइए। बहुत बच्चों को तो मालूम ही नहीं पसीना क्या होता है। बच्चों को पसीना नहीं आता क्योंकि उनको खेलने का कोई रूटीन ही नहीं है। ऐसे में उनका सर्वांगीण विकास कैसे होगा? आप सभी जानते हैं सरकार बच्चों के पोषण पर कितना फोकस कर रही है। सरकार Mid Day Meal की व्यवस्था करती है। अगर भावना ये होगी कि किसी तरह खाना पूरी कर देनी है, कागजों में से सब ठीक रहना है, तो पोषण को लेकर चुनौतियां आती रहेगी। मैं उसको दूसरे तरीके से देखता हूं दोस्तों। बजट तो सरकार देती है, लेकिन हम वो देश के लोग हैं जहां पर कोई भी अगर छोटा सा भी अन्न क्षेत्र चलाता है और वहां कोई भी व्यक्ति आता है तो उसको खाना मिल जाता है। समाज उसके प्रति बड़े गर्व से देखता है, बड़ी श्रद्धा से देखता है। आज हम लंगर की बात करें, आज लंगर के प्रति बड़ी श्रद्धा से देखा जाता है। आज हम देखें कोई भंडारा होता है, लोगों को खिलाते हैं, बड़ी श्रद्धा। क्या हमें नहीं लगता है कि हमारी स्कूल में तो रोज भंडारा चल रहा है? उन बच्चों को खिलाने का आनंद, उनके मन को संस्कारित करने का आनंद और एक पवित्र भाव। सिर्फ उसके पेट में कुछ खाना जाता है वो इनफ नहीं है दोस्तों, हमें अनुभूति होनी चाहिए कि देखिए ये पूरा समाज तुम भूखे न रहो इसके लिए कितना कुछ कर रहा है उन बच्चों के जीवन के साथ। और मैं तो मानता हूं डेली गांव के दो वरिष्ठ लोगों को बुलाना चाहिए कि आज दोपहर को Mid Day Meal में आइए, हमारे बच्चों को परोसिए और आप भी साथ में खाना खाइए। देखिए पूरा माहौल बदल जाएगा। यही Mid Day Meal एक बहुत बड़ा संस्कार का कारण बन जाएगा। और उससे बच्चों को कैसे खाना, कितनी स्वच्छता से खाना, कुछ खाना खराब नहीं करना, कुछ फेंकने, सारे संस्कार उसके साथ जुड़ जाएंगे। शिक्षक के तौर पर जब हम खुद उदाहरण प्रस्तुत करते हैं तो उसका परिणाम बहुत शानदार आता है। मुझे याद है एक बार मैं सीएम रहते हुए यहां गुजरात के एक आदिवासी बाहुल जिले के स्कूल में गया था। अब मैं वहां गया, मैंने देखा जो बच्चे थे बड़े साफ सुथरे थे और हर एक के ऊपर एकदम जो छोटे बच्चे थे पिन से एक हैंडकरचीफ लटका हुआ था। तो और उन बच्चों को सिखाया गया था कि उसको हाथ साफ करना है, नाक साफ करना है, और वो करते थे। और जब स्कूल पूरा होता था तो जो टीचर थी वो सब उनसे निकाल लेती थी, घर ले जा करके धो करके दूसरे दिन ला करके फिर लगा देती थी। और मैंने जब जानकारी पाई, अपने यहाँ तो मालूम है, हमारे यहाँ गुजरात में तो खास है कि पुराने कपड़े बेच करके बर्तन लेते हैं, खरीदते हैं बर्तन। वो महिला गरीब थी लेकिन अपनी साड़ी बेचती नहीं थी, वो साड़ी को काट करके हैंडकरचीफ बनाती थी और बच्चों को लगाती थी। अब देखिए, एक शिक्षिका अपने पुरानी साड़ी के टुकड़ों से उस बच्चों को कितना संस्कार दे रही थी, जो उसकी ड्यूटी का हिस्सा नहीं था। उसने सेंस ऑफ हाइजीन, उस आदिवासी इलाके की मां की बात कर रहा हूं मैं, भाइयों बहनों, सेंस ऑफ हाइजीन। और मैं वैसे एक और स्कूल की बात मैं बताऊं, मैं एक स्कूल में गया तो स्कूल में झोपड़ी जैसी स्कूल थी, वो बड़ी स्कूल नहीं थी, आदिवासी क्षेत्र था। तो शीशा एक लगा था, मिरर लगा था, आईना, दो बाय दो का आईना होगा। उस टीचर ने नियम बनाया था, जो भी स्कूल आएगा पहले आईने के सामने पांच सेकंड खड़ा रहेगा, खुद को देखेगा, फिर क्लास में जाएगा। उस एकमात्र से प्रयोग से जो भी बच्चा आता था तुरंत उसके सामने अपना बाल ठीक करता था, उसका स्वाभिमान जग जाता था, उसको लगता था मुझे ऐसे रहना चाहिए। बदलाव लाने का काम टीचर कितना अद्भुत तरीके से करते हैं, ऐसे सैकड़ों उदाहरण हमारे सामने हैं। साथियों, आप कल्पना कर सकते हैं आपका एक छोटा सा प्रयास कितने बड़े परिवर्तन ला सकता है। मैं आपको कितने ही उदाहरण दे सकता हूं जो मैंने खुद भी आप शिक्षकों के बीच रहते हुए देखे हैं, जाने हैं, सीखे हैं।